हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। CTET परीक्षा के एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे फिलअप हो रहे हैं। I hope आप में से बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्होंने CTET परीक्षा का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लिया होगा। जब आप CTET परीक्षा के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर रहे हैं तब आप लोगों को यहाँ पे ऑप्शन चूज करने को मिल रहा है कि आपको लैंग्वेज वन में क्या लेना है, लैंग्वेज टू में क्या लेना है। अगर आप लोगों ने पेपर वन में या फिर पेपर टू में, इन दोनों पेपर में से किसी भी पेपर में लैंग्वेज के रूप में यहाँ पे अगर हिंदी भाषा का चयन किया है और कहीं ना कहीं आपको परीक्षा में यहाँ पे दिक्कत हो रही है कि आप किस तरीके से यहाँ पे तैयारी करें कि आपके हिंदी के जो क्वेश्चन हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे सही हो, तो इसके लिए आज एक शॉर्ट वीडियो आप लोगों के लिए बनाई जा रही है कि आप हिंदी पैडागॉजी को किस तरीके से अप्रोच करेंगे और साथ ही साथ इसमें मैक्सिमम कैसे स्कोर करेंगे। तो देखिए, आज की एक सिंगल वीडियो से आपके यहाँ पे हिंदी पैडागॉजी, जैसे कि हमें पता है कि पूरे 15 मार्क्स की पूछी जाती है, आज की अगर ये सिंगल वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो आपके पाँच से छः नंबर कहीं नहीं जाएंगे, यानी कि ये मार्क्स आप यहाँ पे फिक्स करके जाओगे। तो चलिए, ये जो ट्रिक और टिप्स होते हैं ये मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। अगर आप यहाँ पे CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, एक सीरियस एस्पिरेंट है, तो एक वाइट शीट या फिर एक ब्लैंक पेपर आप लेके बैठ जाइए और जो शब्द मैं आपको बताते जाऊँ वो आप यहाँ पे नोट करते रहिए और फिर मैं लास्ट में जो क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगी आप उनमें ये चीज़ें यहाँ पे अप्लाई करके देखिएगा, या फिर आप प्रीवियस ईयर का कोई भी सेट आप लगा के देखिएगा कि इन वर्ड से आपको कितनी ज़्यादा मदद मिल रही है। इसी तरीके से मैंने आप लोगों के साथ कल एक वीडियो शेयर की थी जिसके अंदर कई सारे टॉपिक मैंने आपके साथ पाँच से छः टॉपिक ऐसे बताए थे जिनके मैंने आप लोगों को शॉर्ट की वर्ड्स बताए थे कि उन कीवर्ड्स से आप उन टॉपिक को किस तरीके से जल्दी जल्दी आप सॉल्व कर सकते हैं। आप लोगों ने वो वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद की है। अगर किसी कैंडिडेट ने वो वीडियो नहीं देखी तो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में पहली प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें मैराथन क्लासेस हैं, उन्हीं में मैंने वो वीडियो भी ऐड कर दी है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि आज की इस क्लास, ये जो पूरी की पूरी क्लास है वो हिंदी पैडागॉजी पे डेडिकेटेड है। तो देखिए, हिंदी पैडागॉजी के कुछ शब्द मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूंगी जो कि आपको बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे पहला शब्द यहाँ पे देख सकते हैं, भाषा परिवेश। अब देखिए, भाषा परिवेश क्या होता है और ये कैसे पूछा जाता है। तो देखिए, अगर आपका कोई क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है लैंग्वेज से, भाषा से संबंधित, हमें बच्चों को भाषा किस तरीके से सिखानी है या फिर बच्चों का भाषा अधिगम और भाषा अर्जन हमें किस तरीके से करना है, तो सबसे बढ़िया तरीका होता है कि उन्हें भाषा का परिवेश दो, यानी कि उन्हें लैंग्वेज का एनवायरनमेंट प्रोवाइड करके दो। अगर हमें किसी बच्चे को कोई नई चीज़ सिखानी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसके आसपास उसी तरीके का वातावरण, उसी तरीके का एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो देखिए, अगर हम हिंदी भाषा यहाँ पे सिखाना चाहते हैं तो हमें हिंदी भाषा का प्रयोग ज़्यादा करना है, यानी कि एक ऐसे एनवायरनमेंट में बच्चे को रखना है कि बच्चा उस भाषा को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करे। तो ये क्या है, ये शब्द के लिए क्या यूज़ किया जाता है, भाषा परिवेश। तो देखिए, आपके पेपर में ये बहुत इंपॉर्टेंट की टर्म होता है जो कि कई बारी आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया है।
आपके सेट में भी पूछा जा सकता है, भाषा परिवेश हमें देना है बच्चे को ताकि बच्चा उस भाषा में ज़्यादा अच्छे तरीके से घुले मिले। इसके अलावा सीधा सीधा एक और टर्म यहाँ पे दे देते हैं, भाषा प्रयोग। अब देखिए जैसे कि हम लोगों को पता है लैंग्वेज क्या है, लैंग्वेज एक तरीके का माध्यम माना जाता है, एक मीडियम माना जाता है जिससे हम दूसरों के साथ अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करते हैं। तो देखिए भाषा का जब तक बच्चा प्रयोग नहीं सीखेगा तब तक हम बच्चे को चीज़ें नहीं सिखा पाएंगे। तो कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि हमें भाषा कैसे सिखानी है, तो भाषा प्रयोग के माध्यम से, उसके यूज़ की हेल्प से हमें चीज़ें सिखानी है। तो ये दो टर्म मैंने आपके साथ डिस्कस किया, सबसे पहले भाषा परिवेश और दूसरा भाषा प्रयोग। तो देखिए ये की वर्ड्स हैं, ये आपको अगर किसी ऑप्शन में मिल जाते हैं तो वही ऑप्शन उस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होंगे। ये ऐसे वर्ड मैं प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनमें से मैं आप लोगों के लिए छांट के लेके आई हूँ। अब देखिए इसके अलावा हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है, जो भाषा अर्जन क्षमता होती है, यानी कि जो हमारे लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस जिसे हम LAD के नाम से भी जानते हैं, वो कैसी होती है। ये जो आपका भाषा अर्जन क्षमता होती है ये कैसी है, ये जन्मजात होती है। और इनके बारे में किसने बताया, इनके बारे में हमें चॉम्स्की ने बताया। तो देखिए बहुत बारी हमें हिंदी पैडागॉजी में पूछा जाता है कि जो आपका भाषा अर्जन क्षमता होती है वो कैसी होती है, तो आपको पता होना चाहिए जन्मजात होती है। और साथ ही साथ यहाँ पे पूछा जाता है कि नॉम चॉम्स्की के अनुसार जो भाषा अर्जन है वो कैसा है, तो ये जन जन्मजात होती है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक और क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि आकलन से संबंधित है। अब देखिए हमें आकलन कैसे करना है और आकलन का सबसे बढ़िया तरीका यहाँ पे लैंग्वेज में यानी कि भाषा में यहाँ पे पूछा जाता है, तो आप कहेंगे पोर्टफोलियो आकलन करना है। पोर्टफोलियो क्या होता है, मैंने आपके साथ यहाँ पे टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन का एक टॉपिक कराया था, उसमें मैंने डिस्कस किया था कि पोर्टफोलियो एक तरीके से रिकॉर्ड फाइल होती है और रिकॉर्ड फाइल में बच्चे के जो एक तरीके से प्रोग्रेस एक ये यहाँ पे सीक्वेंस वाइज उसे रखा, रखा जाता है। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चे का हमें आकलन किस तरीके से करना है, कौन सा तरीका सबसे बढ़िया है, अगर हमें भाषा का आकलन करना है तो आप कहेंगे पोर्टफोलियो आकलन करना है। ये एक रिकॉर्ड फाइल होती है जिसमें पूरी सिस्टमैटिक कलेक्शन होती है, यानी कि क्रमागत तरीके से बच्चे के विकास का यहाँ पे रिकॉर्ड को रखा जाता है। अब देखिए इसके अलावा हमें अगर भाषा सिखाना है और अगर हम भाषा सिखाना चाहते हैं तो सबसे बढ़िया तरीका है बच्चे को यहाँ पे अवसर प्रदान करो कि इस भाषा का ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रयोग सीख पाए। तो देखिए ये तो एक पॉजिटिव टैग वर्ड में भी आ जाता है कि हमें बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा क्या देना है, अवसर देना है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को जब हम लैंग्वेज की बात करते हैं तो हम लोग ये कोशिश करते हैं कि हमारी जो क्लासरूम हो वो आपका मल्टीलिंगुअल हो, यानी कि हमारी कक्षा कैसी हो, बहुभाषी कक्षा हो। तो देखिए बहुभाषिता को हम कक्षा में कैसे शामिल कर सकते हैं, जो बहुभाषिता होती है, यानी कि अगर आपके क्लासरूम में बच्चे अलग-अलग तरीके के लैंग्वेज को यूज़ करते हैं तो आप उसे किस तरीके से लोगे, उसे एक तरीके से चैलेंज की तरह लोगे या फिर बच्चे को मना कर दोगे? तो आप यहाँ पे इसे संसाधन के तौर पे लोगे, यानी कि इसको आप एक रिसोर्स के तौर पे लोगे और उससे क्या होगा कि आप कक्षा में यहाँ पे मल्टीपल रिसोर्स की तरह उसे यूज़ कर सकते हो। तो कई बारी पूछा जा सकता है कि बहुभाषिता अगर आपकी कक्षा में होती है तो आप इसे किस तरीके से लेते हो, तो इसे हम यहाँ पे रिसोर्स की तरह, इसे हम यहाँ पे संसाधन की तरह देखेंगे और कहीं ना कहीं इसको हम नकारेंगे नहीं। और कई बारी यहाँ पे पूछा जा सकता है कि अगर आपकी कक्षा में जो बच्चे हैं वो बहुभाषी हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको इसे संसाधन के तौर पर लेना है और साथ ही साथ इसके प्रयोग से आप अपनी कक्षा में यहाँ पे एक तरीके से डाइवर्सिटी को मेंटेन कर सकते हो। तो आपको ये पॉइंट यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। अब देखिए इसके अलावा अगर हम लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज में, भाषा में जब हम पढ़ते हैं किसी भी चीज़ को, जो हम रीडिंग करते हैं, रीडिंग हमें किस तरीके से करनी चाहिए और रीडिंग करने का क्या फ़ायदा है। रीडिंग हमें यहाँ पे अर्थपूर्ण यानी कि हमें मीनिंगफुल रीडिंग करनी है। तो देखिए ये जो टर्म है, ये टर्म से क्वेश्चन मैंने एक ही सेट से नहीं, मैंने यहाँ पे पाँच छः सेट देखे हैं और उन सेट में यहाँ पे रिपीटेड जो टर्म है मैं वो लेके आई हूँ। जैसा कि मैंने कहा कि पंद्रह नंबर की पैडागॉजी आती है और ये वीडियो आपको पाँच से छः नंबर यहाँ पे कंफर्म करेगी। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि एग्जाम का टाइम आपका बहुत पास आ रहा है, एक एक नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। आप अपना सिलेबस तो कंप्लीट कर ही रहे होंगे, साथ ही साथ अगर ये सब चीज़ें आपको पता होंगी तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए पैसेज में तो आपको टाइम देना ही पड़ेगा, चाहे आप इंग्लिश का पैसेज कर रहे हैं, हिंदी का पैसेज कर रहे हैं, पर अगर आपको ये टर्म पता होंगी तो जो पैडागॉजी वाला सेक्शन होगा उस सेक्शन में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब देखिए इसके अलावा हमारे दो सबसे मेन टर्म, जैसे कि अगर हम इंग्लिश की बात करें तो उसमें लैंग्वेज लर्निंग और लैंग्वेज एक्विजिशन होता है। तो देखिए यहाँ पे आपका है भाषा अर्जन। भाषा अर्जन कैसा होता है? भाषा जब हम अर्जित करते हैं, यानी कि ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि प्राकृतिक तरीके से बच्चा जब भाषा को सीख रहा होता है तो ये क्या है, ये एक सहज प्रक्रिया है और साथ ही साथ स्वाभाविक रूप में बच्चा इस चीज़ को सीख रहा होता है। आपको इसके लिए कोई अलग से अर्थपूर्ण प्रयास करने की जरूरत नहीं है, बच्चा अपने आप इस चीज़ को ग्रहण करता है। इसके अलावा ये टर्म हमारे पूछे जाते हैं कि भाषा अर्जन कैसा है, यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दे देंगे तो आपको सहज और स्वाभाविक वहाँ पे ढूंढना है। इसके अलावा देखिए भाषा ये जो अधिगम होता है यानी कि लर्निंग होती है, ये कैसा होता है? अगर हम भाषा अधिगम की बात करें तो ये प्रयासपूर्ण होती है। जब तक बच्चा जितना ज़्यादा प्रयास करेगा उतना ज़्यादा बच्चा यहाँ पे अधिगम कर पाएगा, उतना ज़्यादा लर्निंग कर पाएगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट एरिया यहाँ पे पूछा जाता है कि जो भाषा अधिगम है और भाषा अर्जन है, इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में अंतर आपका यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने भाषा परिवेश का, यानी कि भाषा अर्जन जब बच्चा चीज़ें अर्जित करता है और भाषा अधिगम जो बच्चा बाहर जाके सीखता है, दोनों में मेन अंतर क्या है? दोनों में मेन अंतर आपका कई बारी पेपर में पूछा गया है, तो आप लिखेंगे भाषा परिवेश का, यानी कि एनवायरनमेंट का दोनों में अंतर होता है। अब इसके अलावा देखिए, अगर हम किसी भी सब्जेक्ट की पैडागॉजी की बात करें, लैंग्वेज के पैडागॉजी की बात करें, तो आपको यहाँ पे कौशल यानी कि जो स्किल्स होती हैं उनको आपको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम इंग्लिश में इस टॉपिक को बोलें तो ये है आपका एल एस आर डब्ल्यू की स्किल। अब देखिए, जितने भी हमारे कौशल होते हैं उन्हें हम दो तरीके से यहाँ पे यहाँ पे डिवाइड करते हैं। एक दो आपके एरिया कौन-कौन से हैं। पहला एरिया होता है ऐसे कौशल जिनको हम ग्रहण करते हैं। तो देखिए, ग्रहण करने में क्या होता है कि बच्चा यहाँ पे निष्क्रिय होता है और साथ ही साथ जो हमारे श्रवण कौशल होते हैं, यानी कि जो हम सुनते हैं वो चीज़ें हम दूसरों की बात को ग्रहण कर रहे हैं, तो श्रवण कौशल इसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा जो हम चीज़ें रीड कर रहे हैं, तो रीडिंग में क्या होता है कि आपके सामने जो चीज़ें लिखी हुई हैं आप जस्ट उसको रीड कर रहे हो, तो ये पठन कौशल। तो कई बारी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रहणात्मक कौशल कौन-कौन से हैं, तो आप बोलोगे श्रवण कौशल और पठन कौशल। इसके अलावा ये जो हम उत्पाद जब हम करते हैं, यानी कि जो चीज़ हम प्रोड्यूस करते हैं उसके अंदर क्या होता है। अब देखिए, उसके अंदर क्या होता है कि आप कोई नई चीज़ बना रहे हो, तो जब आप बोल रहे हो वाचन कौशल, यानी कि जब हम कोई चीज़ बोल रहे हैं, अब देखिए मैं आपके सामने जो चीज़ें बोल रही हूँ ज़रूरी नहीं है कि उतना ही आपके यहाँ पे बोर्ड में लिखा होगा, जो मेरे मन में होगा, जो मेरी फीलिंग होगी, जो मैं एक्सप्रेस करना चाहती हूँ वो चीज़ मैं आपके साथ बोल रही हूँ। तो वाचन कौशल और लेखन कौशल, लेखन कौशल क्यों लिखा है? क्योंकि आप जब अपनी बात को किसी और के सामने लिख के एक्सप्रेस करते हो तो अपने मन की भावनाएं एक्सप्रेस करते हो, तो कोई चीज़ आप यहाँ पे उत्पाद कर रहे हो, तो ये भी कई बार पूछा जा सकता है कि पूछा जा सकता है क्या पूछा जाता है कि ये आपके कौशलों में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ग्रहणात्मक कौशल कौन से हैं यहाँ पे, तो आप ये दोनों बोलोगे, श्रवण कौशल और पठन कौशल। तो इस तरीके से आपको ये लैंग्वेज स्किल भी यहाँ पे तैयार करनी है। अब देखिए, मैंने आज की इस एक शॉर्ट वीडियो में मैंने आपके साथ नौ ऐसे छोटे-छोटे टॉपिक डिस्कस किए हैं जिनको आप यहाँ पे थ्योरी वाइज पढ़ोगे तो आपको ये टॉपिक बहुत लेंदी लगेंगे, बट इन थ्योरी का मेन यहाँ पे एम क्या है कि आप यहाँ पे बच्चे को बाल केंद्रित शिक्षा दो और साथ ही साथ बच्चे को अवसर प्रदान करो, एक ऐसा परिवेश दो, एक ऐसा एनवायरनमेंट दो जिसमें बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखे। तो आपको मेन एम ये चीज़ें रखनी है। अब देखिए, ये जितने भी टर्म हैं, जैसे कि मैंने कहा आपके एक वाइट शीट में अगर आप लिखने बैठोगे तो आधे पेज में ये सारे टर्म आ जाएंगे, बट कहीं ना कहीं आपके पेपर में पाँच या छः नंबर ये टर्म आपके यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं अगर आप इनको अच्छे से यहाँ पे समझ गए। तो चलिए मैं आपके साथ यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करती हूँ जो कि इन टर्म से आधारित है और अभी हमारे जो ऑनलाइन सीबीटी मोड में परीक्षा हुई थी उसमें पूछे गए हैं।
साथ ही साथ अगर आपके पास तैयारी का ज़्यादा समय नहीं है और आपको CTET परीक्षा के कंप्लीट सारा कंटेंट एक जगह पे चाहिए तो देखिए CTET परीक्षा के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स यहाँ पे तैयार किए गए हैं आप लोगों के लिए, वो भी नए पैटर्न के अनुसार जिसमें सारे नए टॉपिक आपको मिल जाएंगे, प्लस सीबीटी क्वेश्चंस भी यहाँ पे इंक्लूडेड हैं। तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये जो नोट्स हैं आपको पेड फॉर्म में मिलेंगे, आपको बता दिया जाएगा कि आपको कितना अमाउंट यहाँ पे पे करना है। अब चलिए ये जितने टर्म मैंने बताए इससे संबंधित मैं आपके साथ कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। अब चलिए मैंने जो आपके साथ अभी टैग वर्ड या फिर जो इम्पोर्टेंट टर्म मैंने डिस्कस किए उनसे संबंधित हम जरा क्वेश्चन को जरा करके देखते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि इन शब्दों को ध्यान में रख के हम इन ऑप्शंस को यहाँ पे देखेंगे। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि भाषा अर्जन होता है जब, भाषा का अर्जन कब अच्छे तरीके से हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम सारे ऑप्शन को गौर करें तो आपको क्या करना है, आपको पहले तो यहाँ पे क्वेश्चन को अच्छी तरीके से देखना आना चाहिए। अगर आप देखें तो तीसरा ऑप्शन में यहाँ पे बता रखा है कि ये बच्चों को भाषा का अवसर मिलना चाहिए। अब देखिए अगर बच्चे को भाषा का अवसर मिलेगा तब बच्चे का भाषा अर्जन बहुत बढ़िया तरीके से होगा। तो देखिए आपको क्या करना है, ये जो शब्द मैंने आपको बता रखे हैं ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए टाइम बचाने में मदद करेंगे। तो ऐसे केस में आपको बाकी ऑप्शंस पे यहाँ पे गौर करना ही नहीं है, आपको अपने मेन टारगेट को यहाँ पे फोकस करना है। और अगर आप मेन टारगेट को फोकस करते हैं तो इस क्वेश्चन का आपका तीसरा जो ऑप्शन है ये सही हो जाएगा। अब देखिए अगर आप लोगों का उतना ही टाइम लगना होगा जितना टाइम आपका पहले लग रहा था तो इन वर्ड से आपको ज़्यादा फायदा नहीं मिलेगा। आपको टाइम बचाना है और जल्दी जल्दी इन प्रश्नों को हल करना है, वो भी सही तरीके से। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि जो भाषा के कौशल होते हैं, जो कि उत्पादक कौशल होते हैं, वे क्या कहलाते हैं। तो देखिए ऑप्शन को मारी गोली, एक बारी आप जरा ध्यान दीजिए कि उत्पादक कौशल कौन से होते हैं। उत्पादक कौशल किसको कहते हैं, जिन जो कि आपके उत्पाद किए जाते हैं जिनमें कोई नई चीज बनती है। जैसे कि जब आप बोल रहे हैं यानी कि वाचक, वाचन कौशल, और साथ ही साथ आप जब कोई चीज लिख रहे हो तब आप क्या कर रहे हो, अपनी फीलिंग्स को किसी और के सामने यहाँ पे एक्सप्रेस कर पा रहे हो। और ये दोनों चीजें आपको कहाँ मिल रही है, ये दोनों चीजें आपको तीसरे ऑप्शन में मिल रही है। तो इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन में हम लोगों को ये बोल रखा है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों का भाषा विकास सर्वाधिक रूप से निर्भर करता है, किस चीज पे निर्भर करता है। तो देखिए पहला ही शब्द मैंने बताया था भाषाई परिवेश। देखिए अगर हम परिवेश देंगे, अगर हम एक ऐसा एनवायरनमेंट देंगे, एक ऐसा वातावरण देंगे जिससे बच्चा उस भाषा को सीख पाएगा, तो देखिए इससे उसका क्या होगा, सर्वाधिक रूप से यहाँ पे भाषाई विकास देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन होगा वो सही आंसर है। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि बच्चों में भाषा सीखने की जो क्षमता होती है, इसके बारे में किसने बताया था, इसके बारे में हमें नॉम चॉम्स्की ने बताया था, जो कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है। ये कैसी होती है, ये जन्मजात होती है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, बच्चों की भाषा सीखने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। बच्चे को अगर भाषा सिखाना है तो उसके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होगा? तो देखिए, अगर भाषा का प्रयोग, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या होता है भाषा का प्रयोग, तो आप बोलेंगे भाषा का प्रयोग हम बातचीत में करते हैं, यानी कि इसका मेन एम क्या है कि हम किसी और के सामने अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर सकें। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पे बोल रखा है कि भाषा सीखने और भाषा अर्जन करने में यहाँ पे मुख्य रूप से क्या अंतर है। तो देखिए, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि भाषा अधिगम और भाषा अर्जन में जो मुख्य अंतर होता है वह भाषाई परिवेश का होता है। तो परिवेश यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे बोल रखा है कि जो बहुभाषिक कक्षा होती है उसमें बच्चों को भाषा किस तरीके से, बच्चों की भाषाओं को हम किस तरीके से देखें, उसको हम संसाधन के रूप में हमें देखना चाहिए ताकि हम रिसोर्स के रूप में उसका प्रयोग कर सकें और बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा नई चीज़ें हम सिखा सकें। इस क्वेश्चन का ए जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब आज की इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन आपके सामने है। अभी मैंने ये टॉपिक भी आपके साथ डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर एट आपका यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन हो जाएगा। आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का क्या करेक्ट आंसर है। कम टाइम लेना है, ज़्यादा स्कोर करना है और अपना टाइम उन क्वेश्चंस के लिए सेव करना है जैसे कि पैसेज, जैसे कि मैथ्स के प्रश्न, ताकि आपका टाइम मैनेजमेंट पेपर में अच्छे से हो सके। इस वीडियो में इतना ही। आप चाहें तो CTET परीक्षा के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स आप पेड फॉर्म में ले सकते हैं, जिसके लिए मैं यहाँ पे स्क्रीन में आप लोगों के लिए नंबर लिख देती हूँ ताकि आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ताकि आपको पता चल सके कि कितना अमाउंट आपको पे करना होगा। और अगर आप लोगों ने कल वाली वीडियो नहीं देखी तो कल वाली वीडियो भी आप जरूर देखिएगा, जो कि आपको बहुत मदद करेगी। उसमें मैंने सात से आठ अलग-अलग टॉपिक यहाँ पे डिस्कस किए थे, जिसके मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड आपको कवर किए हैं। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.